और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? जो मिठाई बनी है बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। इसके लिए बहुत थोड़ी सामग्री चाहिए रहती है। इसके लिए हमने नारियल और मलाई दोनों का उपयोग किया है। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होने वाली मिठाई है, झटपट बन जाती है। अगर घर में कोई मेहमान आ जाए, अचानक मीठा कुछ खाने का मन किया तो भी इस मिठाई को आप फटाफट बना के अपने घर परिवार, बच्चों तथा अपनों के साथ इसके स्वाद का आनंद ले सकते हैं। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिल के बनाना शुरू करते हैं। हमने चीनी का पाउडर लिया है। चीनी में पाँच से छः इलायची के दाने को निकाल के पीस के इसका पाउडर तैयार करके चीनी हमने तैयार की है। और साथ ही साथ हमने MILKPOWDER लिया है। ग्राम में MILKPOWDER 25 ग्राम है और तीन से चार TABLESPOON है। घर की फ्रेश मलाई ली है हमने और मलाई जो है लगभग दो लीटर दूध की है, ग्राम में पचास ग्राम होगा। ये हमने नारियल का बुरादा है, ये एक कटोरी ग्राम में ये सौ ग्राम है। थोड़े से ड्राई फ्रूट है, दो से तीन TABLESPOON हमने कटे हुए बादाम लिया है, दो से तीन TABLESPOON हमने काजू लिया है, थोड़ी सी CHIRONGI, थोड़ी किशमिश, जो भी ड्राई फ्रूट आप पसंद करते हो अपने स्वाद के अनुसार उसको आप मिला सकते हैं। एक हमने मिक्सिंग बोल ले लेना है जिसके अंदर इस सामग्री को डाल देते हैं। सबसे पहले इसके अंदर हम डाल देते हैं नारियल का बुरादा। इसके अंदर डाल देते हैं MILKPOWDER। ग्राम में MILKPOWDER 25 ग्राम है, वैसे देखा जाएगा तो तीन से चार TABLESPOON है। साथ ही साथ इसके अंदर हमने मलाई डाल देनी है। मिठाई को बनाने के लिए तीन से चार TABLESPOON एकदम फ्रेश मलाई ली है, दूध वाली जो घर में यूज़ होती है उसी मलाई को। जो भी ड्राई फ्रूट आप पसंद करते हो उसको इसके अंदर मिला सकते हैं। हमने थोड़ा सा काजू और साथ ही साथ थोड़े से बादाम बारीक काट के लिया है। अब इसके अंदर हमने चीनी का जो पाउडर तैयार करके रखा है उसको डाल देते हैं। दो TABLESPOON डालना, बहुत ज़्यादा इसके अंदर चीनी की आवश्यकता नहीं है क्योंकि सारे जो सामग्री पड़ी उसकी अपनी सारी की मिठास होती है। इस तरह इसको हाथों के द्वारा मिला लेते हैं। सामग्री को हमने अच्छी तरह से मिला लेना है और मिलाने के बाद इसको दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देते हैं, जिससे जो भी सामग्री इसके अंदर पड़ी उसका फ्लेवर एक दूसरे मिल जाए। और इस तरह देखिए दो से तीन मिनट हो गए छोड़े। अब इसकी हम मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो हमने ये मिश्रण तैयार करके रखा, उसको बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करते, हल्का सा गीला रहेगा तभी मिठाई अच्छी बनके तैयार होगी। और इस तरह देखिए आप लड्डू के रूप में भी, पेड़े के रूप में बना सकते हैं। हमने इसको थोड़ा सा लंबाई में सेप दिया, जो भी ड्राई फ्रूट आप पसंद करते हो इस पर लगा दीजिए। हमने इस पर थोड़ा सा किशमिश और साथ ही साथ इस पर CHIRONGI लगा दी है। इसी तरह हमने सारी मिठाई को बना के तैयार कर लेना है। देखने में मिठाई बहुत ही टेस्टी लग रही, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी लगेगी क्योंकि हेल्दी, इसमें कोई हमने कलर वगैरह का उपयोग नहीं किया है और झटपट बन जाता है। अगर रेसिपी अच्छी लगी दोस्तों, वीडियो पसंद आए जरूर लाइक करिएगा। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों इसको सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलना और मुझे कमेंट करके बताना कि इस तरह आपने मिठाई बनाई तो कैसी बनी। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। shweta paak kala। बाय दोस्तों एंड टेक केयर।